दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं सिखाऊंगा 40 साइज़ का deep neck princess cut blouse, वो भी बिल्कुल नए स्टाइल में, जिसकी मदद से आप किसी की भी Blouse को बहुत प्यारी फिटिंग दे सकते हैं। अगर आपको ये तरीका पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और ये प्यारा तरीका आपको हम सिखाते हैं। तो दोस्तों जिस नाप से मैं आपको Blouse cutting सिखा रहा हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मेजरमेंट है हमारा। तो सबसे पहले Blouse की लेंथ जो कि इस साइज़ में साढ़े चौदह या पंद्रह होगी, हम आपको पंद्रह साइज़ के हिसाब से Blouse cutting बताएंगे। डॉट लेंथ दस इंच, चेस्ट अड़तीस नाप हमारा बॉडी का मेजरमेंट है, इसे प्लस दो करेंगे तो चालीस नाप हो जाएगा। कमर चौंतीस, तीरा यानी शोल्डर फुल पंद्रह, स्लिप छः इंच की लंबाई, तेरह इंच की गोलाई, neck जो है हमारा यानी गला, बैक neck दस इंच का, फ्रंट neck सात इंच का। इसके बाद दोस्तों ये deep neck princess cut blouse की हमारी सीरीज चल रही है चालीस साइज़ में, तो ये हम आपको सिखाने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक हमारी ये जो वीडियो लाइन से चल रही है, जिसमें मैं Stitching का भी आपको बता चुका हूँ कि कैसे आप इसकी Stitching कर सकते हैं इस pattern को यूज़ करके, तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया पूरी प्लेलिस्ट का, वहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। अब इसकी cutting के लिए देखिए मैं नाप ऐसे रखूँगा, ठीक है, और आपको यहाँ पे जैसे जैसे मार्क करूँगा आपको समझा दूंगा। तो सबसे पहले आपको पेपर लेना है और इस तरीके का आपको कोई स्केल लेना है जिसकी मदद से आप इसको सीधा मार्क कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये वाला हिस्सा बिल्कुल सीधा है। अब इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं इस तरीके से, देखिए बिल्कुल सीधा यहाँ पे आ रहा है आपका। एक लाइन आपको इस तरीके से खींचनी है, ठीक है। खींचने के बाद यहाँ पर हमें इंची टेप लेना है। इंची टेप लेने के बाद देखिए जैसे इंची टेप रखा है ना, सेम ऐसे ही आपको यहाँ पर सात इंच में एक सूत कम यहाँ पे निशान लगाना, ये होगी आर्मो लेंथ इस साइज़ में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए डॉट लाइन लिखिए दस, तो आठ इंच प्लस करके साढ़े दस पे निशान लगाएंगे। Blouse की लंबाई बना रहा हूँ दोस्तों मैं पंद्रह इंच, तो एक इंच प्लस करके सोलह निशान लगाएंगे। अब इन सब मार्क को हम सीधा मार्क कर लेंगे स्केल की मदद से। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा मार्क हो चुका है। आर्मो लेंथ पे हम अपनी चेस्ट का निशान लगेंगे। तो यहाँ पे देखिए ध्यान से हमारी बस्ट कितनी है, बॉडी का मेजरमेंट थर्टी एट, ठीक है। बैक neck deep है तो हम इसमें प्लस करेंगे जीरो, नाप थर्टी एट ही हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो थर्टी एट को चार जगह भाग करेंगे तो नाप हो जाएगा यहाँ पे साढ़े नौ। यहाँ पे आर्म लेंथ पे हमें साढ़े नौ का इस तरीके से निशान लगा देना है, ठीक है। ये हमारा एक निशान हो जाएगा। प्लस यहाँ पे हम जितना मार्जिन देना चाहते हैं, मैं डेढ़ इंच का मार्जिन दे रहा हूँ, इसमें ये निशान लग जाएगा। अब आते हैं दोस्तों अपने कमर का निशान पे। कमर यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा है चौंतीस इंच, ठीक है। अब चौंतीस का एक चौथाई नाप होगा साढ़े आठ, प्लस इसमें एक इंच का दोस्तों हमारा मार्जिन होगा जो कि हम प्लेट डालेंगे, और डेढ़ इंच का हमारा सिलाई का मार्जिन, ठीक है। इन दोनों निशानों को हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे बिल्कुल सीधा सीधा। और जो cutting में दोस्तों बता रहा हूँ ना, इसी तरीके से बहुत इस सीरीज़ आने वाली है मेरी, तो अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब ये मार्क यहाँ पे हो गया हमारा। अब देखिए सिंपल यहाँ पर हमें इसे नापना है ऐसे, तो ये साढ़े नौ है, इसका हाफ होगा पौने पाँच। बस आपको यहाँ पे पौने पाँच इस तरीके से एक निशान लगाना है।
ठीक है। एक पौने पाँच का यहाँ निशान लगाना है और जो एक इंच हमने यहाँ पे गैपिंग दी है ना, एक इंच की हमें डॉट डाल देनी है। ये देखिए एक इंच की डॉट हो गई। अब इन दोनों निशानों को हम इस तरीके से मिला देंगे तो यहाँ पे हमारा बैक का मार्क बहुत आराम से हो जाएगा। ये देखिए डॉट का हमारा निशान, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं हम दोस्तों और फ्रंट क्रॉस कैसे वो बैक क्रॉस कैसे निकालेंगे ध्यान से देखेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा शोल्डर है तो यहाँ पे देखिए तीरा है पंद्रह इंच, बैक गला दस इंच है, तो पंद्रह में से हम चार इंच माइनस कर देंगे, बचेगा ग्यारह। ग्यारह का हाफ हो गया साढ़े पाँच। बस यहाँ आपको इंची टेप रखना है, साढ़े पाँच पे एक निशान लगा देना है। उसके बाद इसके अंदर दोस्तों हम एक निशान लगाएंगे ढाई इंच पर, ठीक है। और यहाँ पे जो हमने निशान लगाया है साढ़े पाँच पे, सिंपल एक साढ़े पाँच पे हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आधा इंच हम इस तरीके से आगे ले लेंगे। अब ये जो निशान हमारा लगा है ना, बस आपको इस तरीके से निशान पे ऐसे करना है और इसको हम डाउन कर देंगे तकरीबन एक पैर। और इसके बाद आप यहाँ पे गोलाई दे देंगे आर्मोल की, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारी आर्मोल की गोलाई हो चुकी है। अब दोस्तों हम यहाँ पर इसको cutting करेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे हमारा सीधा cut होगा, फिर डाउन में, फिर इसको हम इस तरीके से cut करेंगे। जो निशान हमने लगाया है सेम हम इसी निशान पे cutting कर लेंगे। देखें cutting करने के बाद यहाँ पे जो हमारा निशान है ना मार्जिन का, इस पे भी हम सेम cutting कर लेंगे। और नीचे जो हमने लंबाई का निशान लगाया इसको भी cutting कर लेंगे। टोटल में हमारी सारी cutting हो चुकी है। अब यहाँ पर हम एक cut ये लगा लेंगे, एक cut हमारा ये ये cut हम बाद में लगाएंगे, ये अभी छाटेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा साइज का cut है, इस साइज के cut को हम इस तरीके से लगा लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा शोल्डर हमें ध्यान रखना है। गले का ब्रॉड यहाँ पे हमारा ढाई इंच है और शोल्डर है हमारा यहाँ पे साढ़े पाँच इंच, बस इसको ध्यान रखना है। बैक पार्ट हमारा cutting हो चुका है, ठीक है। अब हम काटेंगे फ्रंट पार्ट। तो ये देखिए दोस्तों हमारे बैक पार्ट है, तो यहाँ पे हमने जो एक दो तीन निशान लगाए थे ना, सेम हमने इसी तरीके से फ्रंट वाले में भी तीन निशान लगा दिए और ऊपर की साइड में भी हमने सेम तीरे का निशान लगा दिया। अब बैक पार्ट को हम अलग कर देते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ध्यान से देखेंगे आप, यहाँ पर हमने कितना निशान लगाया, साढ़े पाँच। बस हमें नीचे जाना है, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, आधा इंच कम करके पाँच पे निशान लगाना है, ठीक है। ये हमारा एक निशान हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर हमें कितना निशान लगाना है चेस्ट पे, तो यहाँ पे ध्यान से देखें, यहाँ पे दोस्तों हमारा अड़तीस नाप है, तो यहाँ पे अड़तीस में हम प्लस कर देंगे दो इंच, नाप हो जाएगा चालीस। अब चालीस को चार जगह भाग करेंगे तो यहाँ पर हमें दस इंच का इस तरीके से निशान लगा देना है, ठीक है। डेढ़ इंच का मार्जिन, ये निशान हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए कमर चौंतीस है, तो हमें सबसे पहले यहाँ पर चौंतीस का एक चौथाई नाप साढ़े आठ और इसमें हम देंगे तीन इंच की डॉट, ठीक है। फिर यहाँ पे डेढ़ इंच हम प्लस कर देंगे, तो ये हमारा कुछ इस तरीके से दोस्तों निशान आएगा। अब इन दोनों निशानों को ना ऊपर से नीचे वाले में, ये देखिए बड़े बड़े निशान करके दिखा रहा हूँ, ये हमारे निशान हैं। इन सब निशानों को हमें इस तरीके से मार्क कर लेना है। जैसे मार्क कर रहा हूँ दोस्तों सेम आपको इसी तरीके से मार्क करना है।
ये देखिए। अब दोस्तों इस साइज़ में हमारा जो ये यहाँ की दूरी होगी रोड की, वो होगी दोस्तों तकरीबन तकरीबन पौने चार इंच, ठीक है। उसके बाद यहाँ वाली साइड में हम पौने चार रखा तो यहाँ पे हम रखेंगे करीब पौना इंच कम करके तीन इंच। तीन इंच की यहाँ पे हमारी डॉट थी, यहाँ पे लिख लेते हैं हम तीन इंच की डॉट है, तो हम यहाँ पे भी तीन इंच का इस तरीके से जो निशान हमने लगाया वहाँ से तीन इंच की डॉट देंगे, ठीक है। ये हमारा निशान हो गया। अब इन दोनों निशानों को हम ऊपर वाले निशान से इस तरीके से मार्क कर लेंगे, देखिए ऐसे, और इसको इस तरीके से। ये हमारा इतना मार्किंग हो चुकी है। अब जो यहाँ पे निशान है ना दोस्तों, बस आपको क्या करना है, इस निशान को ऐसे मिलाना है, ठीक है। ये निशान लगाने के बाद अब यहाँ पर आपको इसका सेंटर ले लेना है, साढ़े छः है तो आपको इस तरीके से सेंटर लेना है। ये वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ अमीना बुटीक पेपर कटिंग्स के बारे में। अगर आप भी टेलर की तरह फिटिंग देना चाहते हैं और बहुत ही कम समय में कमीज, पैंट, प्लाजो, Blouse cutting करना चाहते हैं तो आप हमारी अमीना बुटीक की पेपर cutting मंगवा सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, इसके लिए हम यूज़ करते हैं ये वाला पेपर जो कि काफ़ी मोटा है। और इसके बाद देखिए हमारे मास्टर जी हैं, इस तरीके से हम अपने मास्टर पीस से इस तरीके से निशान लगाकर इसको मैनुअली cutting करते हैं। इस cutting के साथ आपको क्या मिलेगा, मान लीजिए आपको cutting यूज़ करनी नहीं आ रही, इसके लिए हम आपको वीडियो ट्यूटोरियल देते हैं, साथ में हमारा पूरा सपोर्ट होता है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है आप डायरेक्ट कॉल करके हमसे पूछ सकते हो, आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा। तो जिस किसी को भी पेपर cutting चाहिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकता है। तो यहाँ पे जो निशान है ना दोस्तों, इसे फ्रेंच कर्व इस तरीके से रखना है, ठीक है। फ्रेंच कर्व सही बैठता है तो फ्रेंच कर्व से निशान लगा लें, नहीं तो आप चौक की मदद से भी निशान लगा सकते हैं। तो ये हमारा इस तरीके से निशान लग जाएगा। अब जो चीज़ आपको बता रहा हूँ ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमारी तीन इंच है ना, इसको हाफ करेंगे तो ये कितना बनेगा दोस्तों, डेढ़ इंच, ठीक है। बस आपको यहाँ पे इस लाइन से डेढ़ इंच का ऐसे निशान लगाना है। ये मैं निशान लगा रहा हूँ यहाँ पे, ये निशान लग चुका है। बस इस निशान को लगाने के बाद डेढ़ इंच की हमें यहाँ पे डॉट देनी है। देखो यहाँ से लेके डेढ़ का आधा होगा पौना इंच, और पौना इंच आपको ऊपर चढ़ा देना यहाँ पर। टोटल में डेढ़ इंच की डॉट हो गई। बस आपको क्या करना है, यहाँ से ये वाले निशान पर ऐसे ऊपर तक ले जाना है और इस वाले निशान को यहाँ पे मिला देना है, ठीक है। अब मिलाने के बाद दोस्तों ध्यान से देखना, ये वाला जो निशान होगा आपका, इसको हम नापेंगे, कितना आ रहा है दोस्तों, सवा छः। बस आपको यहाँ पर इसको भी इस तरीके से रखना है, सवा छः। और ये वाला निशान आपका आधा इंच डाउन होगा यहाँ से, ठीक है। और इधर से होगा आपका एक इंच डाउन। ये दोनों निशान लगा के अब इसको हम नापेंगे। ये नाप कितना आ रहा है दोस्तों, ये आ रहा है आपका साढ़े पाँच में हल्का सा ज़्यादा। बस इसको हम ऐसे करेंगे तो साढ़े पाँच में हम यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा लेंगे, थोड़ा कम करके, ठीक है। इस निशान को उधर वाले निशान से ऐसे मिलाएंगे, ये देखिए मिल गया। अब ये वाला जो निशान है ना दोस्तों, इसको हम चौक की मदद से ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो देखिए आपको हल्का सा ऐसे नीचे लेके जाना है और जैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ना, सेम दोस्तों इसी तरीके से आपको यहाँ पे ड्रॉ कर देना है।
ये देखिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा अच्छी तरह निशान आपको नज़र आ रहा है। अब यहाँ पर हम लेंगे दोस्तों अपना फ्रेंच कर्व, और ये वाली जो जगह है ना, ये यहाँ पर हम हल्की सी गोलाई देंगे। तो अगर फ्रेंच कर्व से सही ना बैठे तो दोस्तों आप यहाँ पे चौक की मदद ले सकते हैं। बस ये वाली चीज़ हल्की सी गोलाई आएगी माइनर सी, तो यहाँ पे आपको फिनिशिंग से गोलाई दे देनी है। ये देखिए गोलाई दे दी हमने। अब इस जगह पर दोस्तों हमें क्या करना है, इस जगह पे हमें देना princess cut के लिए गोलाई। तो यहाँ से तकरीबन आपको इस तरीके से princess cut के लिए लेके जाना है, जैसे मैं लेके जा रहा हूँ चौक से। और यहाँ पे लाने के बाद ना यहाँ मिलाएंगे और इसको इस तरीके से मिलाते हुए इस डांट पे ख़त्म कर देना है। तो ये दोस्तों आप अपने हिसाब से princess cut जैसा मैंने बनाया बना लेना। जब ये बन जाएगा तो देखिए पूरी अच्छी तरीके से यहाँ पे मार्किंग हो चुकी है। अगर कुछ कमी पेशी है तो आप इसे ठीक कर लें, फिर उसके बाद cutting करेंगे। तो चलिए मैं चेक कर लेता हूँ, उसके बाद हम इसकी cutting करेंगे। अब दोस्तों यहाँ से हमने जितना नाप आ रहा है साढ़े पाँच, एक बार इसको चेक कर लेना गोलाई में। ये जो गोलाई है ना ये वाली, इसको हम उतना ही चेक करेंगे गोलाई में। देखिए ऐसे करके उतना ही चेक करेंगे तो देखिए दोस्तों बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। हल्का सा ज़्यादा था यहाँ पे साढ़े पाँच में, बिल्कुल सेम हमने यहाँ पर उतना मिला दिया। अब इसके करेंगे cutting. cutting आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, पेपर है बस। आपको यहाँ पे देखिए सीधा ऐसे डाउन कर ऐसे करेंगे, फिर इस पे निशान पे cutting करेंगे। फिर ये वाला जो निशान है ना, इसी निशान पे ऐसे cutting करते हुए आएंगे और फिर इसको ऐसे cut करके इस निशान पर आर्मोल को cutting कर लेंगे। ये देखिए जैसे मैं cutting कर रहा हूँ सेम आपको ऐसे कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इस निशान पे cutting करेंगे। फिर दोस्तों ये वाला जो निशान है इस निशान पे cutting करेंगे, फिर इसको सीधा इस तरीके से cutting कर लेंगे। ये cutting हो गया। अब ये वाली जो साइड है ना दोस्तों, इसको हम इस तरीके से cutting करते हुए ऊपर ये निकाल देंगे। ये देखिए यहाँ पर निकाल दिया। अब ये वाली जो साइड है जो फाइनल हमारा बचा, इस वाली साइड को हम इस तरीके से cutting करेंगे और एक बढ़िया सी गोलाई देते हुए princess की ऐसे गोलाई देते हुए हम ऊपर वाला जो निशान है ना दोस्तों इस पर ख़त्म कर देंगे। यहाँ पे हमारी princess cut बढ़िया तरीके से cutting हो चुका है। अब दोस्तों ये जो निशान आ रहा है ना आपका, यहाँ पे हम एक cut लगा लेंगे। एक cut ये हो जाएगा और एक cut आपका ये हो जाएगा। तो ये cut लगाने के बाद आप देखेंगे कुछ इस तरीके से आपकी शेप आएगी। यहाँ पर और यहाँ पर हमें मार्जिन ऐड करना होगा। मैं आपको ये Stitching वाली वीडियो में समझा चुका हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों हम इसे जो हमारा साइज है इसको हम cut कर लेंगे। एक cut ये लगेगा, दूसरा cut दोस्तों आपका यहाँ पे लगेगा, ठीक है।
ये cut लगाने के बाद देखिए cut लग गया। अब यहाँ पर जब ये हिस्सा आपका ऐसे जुड़ेगा ना तो ये देखिए पूरी आर्म होल की शेप एकदम परफेक्ट तरीके से ये आ रही है, ठीक है। ये ऐसे आ रही है, अभी ऊपर चढ़ रहा है, जैसे ये यहाँ पे जुड़ेगा ये आपका इस तरीके से आर्म होल बन जाएगा। तो ये इसकी खासियत है। अब ये देखिए फ्रंट में बस्ट होती है तो इसकी लंबाई बड़ी होती है, हमें बैक पार्ट को छोटा करना होगा। तो यहाँ से मैं सारी cutting हटा के बैक पार्ट को लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले बैक पार्ट को कम करने से पहले इसके गले के ब्रॉड को हम निशान लगाएंगे। तो देखिए हम इसको एक बराबर रख लेंगे। अब इसमें आप जितनी स्टेप देना चाहते हो तो बस आपको क्या करना है, बाजू का मार्जिन इस तरीके से हटा देना है और जितनी स्टेप देना चाहते हो बस आपको इस तरीके से नाप लेना है। जैसे मैं देना चाहता हूँ यहाँ पे सवा दो इंच की स्टेप, बस आपको यहाँ पर एक ऐसे निशान लगाना है और यहाँ पर इसको cut कर लेंगे। ये देखिए मैं cut करके दिखा रहा हूँ। cut करने के बाद यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो ये गले का जितना ब्रॉड मिलेगा इतना ही ब्रॉड आपको बना देना है। अब हम बात करते हैं दोस्तों इसके बैक पार्ट की। तो बैक पार्ट आपका हमेशा छोटा होगा हमारी इस cutting में। अब इसको आपको इस cut से ऐसे मिलाना है बैक पार्ट के और इस तरीके से नीचे मिला देना है। अब ध्यान से देखिए, मिलाने के बाद यहाँ पे जो शेप जा रही है ना, इसको cutting करना पड़ेगा, एक ये और एक नीचे वाली साइड है। पहले हम इसको अच्छी तरह मिला लेते हैं। देखिए हल्का सा ये छटेगा और ये वाली लाइन आपकी ऐसे आएगी, ठीक है। अब ये लाइन से हमें बिल्कुल सीधा एक निशान लगा लेना है और इसको हमें दोस्तों cutting करना है, इसको भी और इसको भी। तो चलिए देखिए बैक पार्ट में तो यहाँ पर हम इसको ऐसे cutting करते हुए छाट देंगे। अब ये वाली जो साइड बचेगी ना दोस्तों, तो इसको हमें ऐसे cutting कर देना है। cutting करने के बाद यहाँ पे cut लगा देना। अब जितनी यहाँ पर हम cut लगाएंगे इतनी गहरी यहाँ पे प्लेट डाल देंगे, नहीं तो आप आधा इंच की गहरी प्लेट डाल दो क्योंकि एक इंच का हमने मार्जिन लिया था। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा ये बैक पार्ट और ये हमारा फ्रंट पार्ट cutting हो चुका है। अब हम आपको बताते हैं बाजू किस तरीके से cutting करनी है। अब इस साइज़ में आपको बाजू cutting बता रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए लंबाई है छः, गोलाई है इसकी तेरह। तो यहाँ पे हमने एक निशान लगाना है डबल फोल्ड करके पेपर को। अब यहाँ पे हम आर्म होल लेंथ लेंगे इस साइज़ में साढ़े तीन, छः इंच की बाजू है तो साढ़े छः पे निशान लगाएंगे और दोनों निशानों को स्केल की मदद से सीधा मार्क कर लेंगे। देखिए इस तरीके से आपको सीधा मार्क कर लेना है। एक ये हो गया और एक आपका ये हो गया, ठीक है। अब इसके बाद आपके यहाँ पे मोरी है तेरह इंच, तो इसका हाफ हो गया साढ़े छः, आपको साढ़े छः ऐसे निशान लगाना है। इसमें इसमें हम आर्म होल देंगे पौने आठ इंच, ठीक है। इन दोनों निशानों को हम इस तरीके से मिला लेंगे। मिलाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जितना मार्जिन आपने दिया था ना साइड में डेढ़ इंच का, बस इतना ही मार्जिन आपको यहाँ पे दे देना है और दोनों को हम मिलाकर इस तरीके से निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मार्किंग हो चुकी है। अब ये वाली जो साइड है यहाँ से हम अपनी आर्म होल की मार्किंग करेंगे। तो देखिए इस तरीके से चौक की मदद से निशान लगाएंगे हम और यहाँ पे लाने के बाद इसको हल्का सा ऐसे घुमा देंगे। फिर उसके बाद फ्रंट का मार्क का निशान लगाएंगे और उसको भी इस तरीके से मिला देंगे। तो यहाँ देख सकते हैं पूरी मार्किंग बढ़िया तरीके से लग चुकी है। अब करेंगे दोस्तों हम यहाँ पे इसकी cutting. cutting के लिए सिंपल हमें क्या करना है, ये निशान पे हमें इस तरीके से cutting करना है।
ठीक है। और इसी निशान पे जो हमने लगाया है इस पे cutting कर लेंगे। और कभी-कभी चौक का निशान 19-20 हो जाता है तो आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जो ये साइड है इसको हम ऐसे cutting कर लेंगे और यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए cutting कर लेंगे। तुरपाई वाली बाजू बनानी है तो तुरपाई के लिए मार्जिन छोड़ सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक cut लगेगा आपके बाजू के साइज का इस तरीके से। अब इसको सेंटर में cut लगा लेंगे और इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए वाली जो साइड होगी ना दोस्तों, बस आपको सिंपल यहाँ पर जैसे मैं cut कर रहा हूँ सेम इसी तरीके से अपने आर्मोल को छाड़ देना है Blouse के। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा यहाँ पे आर्मोल छट चुका है और बाजू की cutting हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप princess cut blouse cutting करेंगे 40 साइज़ का तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। और मेरी पूरी प्लेलिस्ट देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, उस पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में।